कि एक ऐसा ससक्त समाज है जो इस मद्ध प्रदेश के अंदर 35-36 लाग निवास करती है कभी विचार नहीं किया सिर्फ बोट के राज जीत करती रही लेकिन मैं धन्वाद गापित करना चाहूंगा इस मंच के माध्यम से कि देश के प्रधान मंतरी स्रद्धे नरिंद्र भाई जानी मोदी जी अब प्रदेश के मुखिया अदर्णी सुराज सिंग्जे चोहान ने संकल्प लिया है कि इस जनजाती समाज का हर समाज के साथ इस समाज का विकास सारजवनीक रूप से हो इस निमित हम मान सम्मान प्रतिष्ठा देने का काम निश्वित तोर से भारती जनत की सरकार ने किया है मैं इस मंच के मांद्यम से एक कोल जन जाती होने के नाथि से सरकार को और पाटी के मुखिया को भाथ बहुत धन्यवाद देती है अपने बात समाप्त करता हूं भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद मानिय शीरी रामला लोतेल जी मानिय देक्ष महुदे कोल विकास प्रादी करण आधर के साथा मंतरित हैं इस्थानिय माननिय सांसत महुदे शीरी गणिश सिंग जी सबरी बाता की जैनती के औसर पर आज हम सब के वीच मुखतित के रूप में पधारे देश के ऐसे नेता चुनोंने अकंड भारत की दूसरे सिल्पी के रूप में जाने जाते हैं राजनीत के चाणक के कहे जाते हैं मेरे जैसे करोडों इवाओं के आधर सनेता हमारे सस्थी ग्रह मंतरी माननी स्री अमिस साह जी कारक्यम के अध्यक्ष हमारे प्रदेश के सस्थी मुख मंतरी जनोंने प्रधान मंतरी सी नरेंद मोदी जी की जन कल्यान कारी योजनाओं को मद्द परदेश की धरती में गाउं गाउं घर घर पहुचाने का जो निरंतर काम कर रहे हैं ऐसे हमारे लोकप्री मुख मंति मानी सिवराज सिंग चोहान जी हमारे केंदरी मंतिरी फगजन सिंग कुलस्ते जी हमारे प्रदेश के स्वी भाजपा के अध्यक्ष बीडी सरमा जी हमारी जन्जाती मंत्री सूशी मीना सिंग जी हमारे पालक मंत्री विजे साह जी आधनी रामलाल रोतेल जी जो कोल विकास प्राज़िकन के अभी अभी अध्यक्ष बने हैं आधनी सरद भाई कोल स्री मतीन नीता कोल जी जो रीवा जिला पंचाहित की अध्यक्ष है हमारे जिला भाजपा के अध्यक्ष सती सर्मा जी हमारे मंत्री राम खिलामन पटेल जी रीवा के हमारे सांसत जनारदन जी भी आए है हमारी सीधी की सांसत रिती पाठक जी भी है हमारे वरिष नेता राजे इन सुक्ल जी भी है मंचपर विराजमान सभी आदरनी नेतागन उपस्तित लाकों की संख्या में आए हमारे कोल जन्जाती समाज के मेरे भाईयो बहनो बुजुर्गो मित्रो आज का दिन सचमुच हमारे सतना के लिए नहीं, बंद के लिए गौरब का दिन है राम भक्त सब्री माता जो हमारे कोल समाज की ही नहीं हम सब की आराध्य माह है उनके जन्म जन्ति में मानी पधार करके अमित भाई ने हम सब पर बड़ा उपकार किया है मैं उनका हर्दें से बहुत बहुत आभार विक्त करता हूँ मानि मुक्वंती जी का है जैसे आभारी हूँ उनके मन में लंबे समय से सबरी माता के जैनती मनाने का संकल्ब चल रहा था आजादी के लाई सबसे पहले सन 1831 में अंग्रेजी सरकार के खिलाफ कौल जनजाती ने कौल विद्रोह के रूप में किया था और उसके विद्रोह में बड़ी सहादत कौल समाच के लोगों की हुई थी मैं उन्हें सादर नमन करता हूँ आज यहां लाकों की संक्या में आए कौल जनजाती ततान सबी लोगों का मैं हारदी का भिनंदन और सौगत करता हूँ आज के जियातिक कारक्रम में हमारे जो मुखती थे यह देश के पधानमंती जो विष्ट के सबसे लोग मानवर्शी नरेंद मोदी जी के सच्चे अन्वियाई तथा उनके विचार तथा काम को जंजन तक पहुंचाने वाले एक ऐसे पथिक हैं जो चरहवेती चरहवेती के सिध्धान को आतुसाद करते करके चलते चलते आज मेरे तथा मानने मुख्वंती जी सिवराज सिंग चोहान जी के आमंतन पर सतना पधारे मैसे भारत के राजनीत के आधुनिक चालक और अखंड भारत के दूसरे सिल्पी स्रीमान अमिसाय जी का सतना लोकसवाचेत के समस्त नागरिकों तथा आज यहां आए हुए सतना रीवा सीधी सिग्रॉली पढ़ना कट जम्मु कश्मीर से धारा 370 को हमेशा के लिए खत्म किया देश के वटबारे के समय जो लोग दूसरे देश चले गए थे ऐसे सभी अलब सिंग्चा, खिंदू, सिख, खिसाई, पार्सी, जैन, सभी को भारत की नागरिक्ता दिलाने के लिए आपने कानून बनाने का काम किय पिछड़ी वर्गों को समाजिक नाय दिलाया, देश के कानून, देश में कानून का राज कायम किया, देश के सुतंत जात जन्सियों को बिना कोई दबाओ के काम करने की आजादी दी, आतंकी रास्नीत, आपकी जो रास्नीती है, आपकी जो गरीब कल्या नीती है, आपकी देश को आत्म में भर बनाने की जो नीती है देश के किसानों की जो नीती है दलित पिष्णों के महापुर्सों को सम्मान देने नई पीड़ी को जागरू करने का जो इतिहासिक कार आपने किया है आपका जितना विनदन करूं बहुत कम है आज यहां भगवान सीराम की अटू बढ़ाया है इसके लिए मैं हदय से आपका धन्यवाद करता हूं यहां उपस्थित अपने कोल जन्जाति के लाखो भाईयों की ओर से हार्दी का भिननन और सौगत करता हूं आज मैं अपने मुख्वंत्री जी का भी मैं इस जहनती पर सौगत इसले करूंगा कि जो यह तै से आज इतनी मड़ी संख्या में लोग यहां पारेकत हो पाएं मैं सभी कहरने से स्वागत अभिनादन करते हुए माननी मुख्व अतिति के स्वागत में चाहूंगा कि एक बार सब लोग तालिया बजा करके स्वागत करें बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत-बहुत धन्यवाद माननी इसांसद महोदय आदरनी श्री गनेश सिंग जी अब बहुत आदर के साथ हम आमंतृत कर रहे हैं माननी मुख्व अतिति श्री शिवराज सिंग चौहां जी को बोलिये भारत माता की कौल समाज का महा कुंबह मा सवरी की जेनती पर एक बार दिल्ली तक आवाज पहुँचे बोलिये भारत माता की सियावर राम चंद्र की सवरी मया की कौल समाज की सभा में आए बेहनो भाईयों की और भांजे और भांजियों की आज हम सब के बीच में मा सवरी की जेनती पर पढ़ारे हुए भारत के ग्रह और सहकारिता मंत्री और मुझे कित्व गर्व है अंतर आत्मा से ये आवाज निकलती है कि प्रधान मंत्री स्रीमान नरेंद्र मोदी जी के नित्रतों में जिनोंने नया भारत गड़ दिया है ऐसे हमारे नेता आदर्नी अमिस साह जी एक बार दौनों हाथ उपर उठाके तालियां बजाके स्वागत कीजे अमिस साह जी का वंदन कीजे अमिस साह जी का अविनन्दन कीजे अमिस साह जी का ऐसे हमारे अत्ति मुख्याती थी आदर्नी अमित साह जी हमारे कैंदरी मंत्री आदर्नी स्री फगन सिंग कुलस्ते जी खजुराहों के लोग प्रिय और यसस्वी सांसद भारती जनिता पारिटी के करमठ ध्यक्ष स्रीवीडी सर्मा जी हमारे बन मंत्री भाई विजय साह जी हमारी इस विभाक की मंत्री सुस्री मीरा सिंग जी हमारे एहा के लोग प्रिय सांसद आदर्नी स्रीमान गणे सिंग जी हमारे कॉल विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष रामलाल रोतेल जी ब्योहारी से हमारे विदायक भाई सरद कॉल जी हमारे मंत्री साथी गण राम खिलाबन पटेल जी विसाहू लाल जी बिर्जलाल कॉल जी महेस कॉल जी मंज पर विराजमान हमारे सभी राजंद्र सुकला जी जनारदन जी रीती जी सभी बरिष्ट नेता साथी पदाधिकारी गण उपस्थित मेरी बहनों भाईयों और बेटे बेटियों दौनों हाथ जोड के आप सब को जोहार जै जोहार राम राम आज सभरी मैया की जियनती है और मुझे वो प्रसंग याद आता है जब मा सभरी अपनी कुटिया में भगवान राम की प्रतीक्षा कर रही थी और जब राम भगवान लक्षमन जी के साथ उस कुटिया में पहुँचे तो भाव बिभोर हो गई थी मिया सभरी उनको सुन्दर आसन पे बिठाया क्या खिलाऊं तो बहुत दिन से बेर खटे करके रखे थे बेर वो बेर खिलाने बाली थी के मन में आया के कोई बेर खटा तो नहीं है पहले मैं चक के देख लूँ इसलिए पहले मया सभरी चकती थी और फिर भगवान राम को खिलाती थी और मा सभरी के वो जूठे वेर प्रेम से भगवान राम खाते जाते थे खाते जाते थे भाव बहुर थे दोनों लक्षमन जी भी संग थे मैया ने लक्षमन जी की तरफ भी बेर बढ़ाया लेकिन लक्षमन जी थोड़ा संकोच कर गए जूठा बेर कैसे खाऊं तो कहते हैं वो बेर उन्हें पीछ फैग दिया और बाद में जब लक्षमन जी को सकती लगी मेग नाद की तो हनुमान जी सजीवन वूटी गए लेने तो वोई बेर सजीवन वूटी बना और लक्षमन जी के प्राण बचाने के काम आया भाव वोर हमारी सबरी मैया जिनके हम बन सजे परमा सबरी ने कहा भगवान राम मैंने तो तब से तुम्हारा इंतजार किया जब तुम्हें देख़ी नहीं था तुम कैसे दिखते हो तुम कैसे हो ये मुझे पता ही नहीं है तुम्हारे जनम के पहले से तुम्हारा इंतजार कर रही हूँ भगवान राम ने भी यही बात कही कि मेरे तो पहले ही जनम में तया हो गया था कि मैं सबरी मैया से मिलने जरूर जाओंगा सबरी मैया बोली कि रावन का बद्ध नहीं करना होता तो क्या राम तुम यहां आते तो भगवान राम ने कहा अरे रावन का बद्ध करने के लिए तो मेरे ये छोटा भी अलख्षमण ही पर्यापत था मैं केवल रावन का बद्ध करने नहीं आया हूँ मा हजारों कोश चल कर राम इसलिए इस बन में तुम से मिलने आया है कि हजारों साल बाद जब कोई भारत के अस्तित्वे पर प्रिशने ख़़ा करे तो इतिहास चिला कर कहे कि इस रास्ट को छत्री राम और उसकी कॉलिन माने बनाया है उसकी कॉलिन माने बनाया है भग्मान राम बोले राम इसलिए नहीं आया कि केवल रावन को मारना था राम इसलिए आया कि जब युगों का इतिहास लिखा जाएगा तो उसमें अंकित होगा कि सासन, प्रिसासन और सत्ता जब पैदल चलकर समाज के अंतिम ब्यक्ति तब पुफ तक पहुँचे, तब समझो के वो राम राज्य है तब समझो के वो राम राज्य है राम इसलिए आया मा राम इसलिए आया कि दुनिया को संदेश दे सके कि मा की एक्छाओ को पूरा करना, मतलब भगवान राम का होना है राम इसलिए आया कि भारत को बता सके कि अन्याय का अंत करना ही धर्म है राम इसलिए आया मा भाव विभोर हो गई हमारी वो सब्री मा कॉलिन मा और भगवान राम की ये विसुद्ध भक्ती इतिहास में अमर हो गई और भगवान राम ने नवदा भक्ती का पार्ट भी पढ़ाया तो सबरी मया को पढ़ाया नो भक्ती, नवदा भक्ती का पार्ट और मेरे बहनों और भाईयों कॉल समाज के बहनों भाईयों से भी मैं कहना चाहता हूँ ये मैं कह रहा हूँ तो सुद्ध हिर्दै से कह रहा हूँ मोदी जी इसलिए आए इसलिए आए कि भारत को बैबफ साली गौर अफसाली और संप्रिध बनाना था आतंक का अंत करना था इसलिए मोदी जी आए अमित सहय जी आए अन्याय को समाप्त करना था इसलिए मोदी जी आए, अमित सहय आए, बिरिश्टा चार को समूल नास करना था, इसलिए मोदी जी आए, उनके साथ अमित जी आए, और मेरे गरीब बेहनों और भाईयों, गरीब को धंग से भोजन मिल जाए, इसलिए ठीक से निसुलक रासन मिल जाए, इसलिए मोदी जी प अगर कोई बीमार हो तो गरीब का भी ढंग से इलाज हो जाए इसलिए नरेंदर मोदी आए कसमीर सदारा 370 समाप्त हो जाए इसलिए मोदी जी के नेतरत में अमिद साहजी आए भारत को एक नए मुकाम पे पहुचाना है इसलिए ये भारती जनता पार्टी की सरकार आई मेरे बहन और भाईयो इसलिए भारती जनता पार्टी की सरकार आई आज विस्तार से हमें हमारे नेता मानी अमिद साहजी संबोधित करेंगे लेकिन कॉल समाज के मेरे बहन और भाईयो जनजाती बहन और भाईयो मेरे आदिवासी बेहनों और भाईयों आये थे हमिस सहाजी 18 सितंबर को लगबग डेड़ पौने दो साल पहले जबलपुर की पवित्र धर्ती पर रगना सहा संकर सहाजी के जन्म जन्ती पर और तब उनके नेतरत में हमने तेह किया था कि आदिवासी जन्जाती समाज का संकूर्ण दिकास करेंगे पेसा एक्ट लागू करके जन्जातियों की तकदीर बदलेंगे इन छेतरों की तस्वीर बदलेंगे चवधा गोश्टाएं उस सबे हमने की थी और आज मुझे कहती हो गर्भ है कि चवधा की चवधा पूरी करके जन्जाती समाज की जिंद away की बदलने का हमने प्रयास किया है लेगन ऐस काल महकुमभ में जब आया हूँ तो पुरानी बात यह नहीं दोहराना चाहता मुझे प्रसन नताय है कहते हुए कि तेंदु पत्त अब हमारे आदिवासी और गाहों में जंगल में रहन को कदम उठाए जो कदम उठा लिए उनके बारे में चर्चा नहीं करूंगा लेकिन आज सबरी मईया की जैनती है आज कुछ और नए संकल्प लेने हैं ताकि कॉल समाज की जो हमारी जनता है उसकी जिन्दगी में और आनंद और प्रसनता आए और तो मेरे बहनों और भाईयो ये केवल सबरी महा कुम्ब नहीं है ये कॉल समाज की जिन्दगी बदलने का अभियान है जनता की जिन्दगी बदलने का अभियान है हम सब जानते हैं हमारे कॉल राजा राज करते थे कॉल गढ़ी पर कॉल गढ़ी प्राचीन रीवा के त्योथर में सब को पता है कि नहीं कॉल गड़ी अरे सबको पता है कॉल गड़ी हमारे गर्व का विस है जहां हमारे राजा राज करते थे कॉल राजा मुझे कई मित्रों ने कहा कि कॉल गड़ी तूट रही है फूट रही है कब जे हो रहें कॉल समाज का गौरब इस्थापित करने के लिए कॉल गढ़ी का फिर से जीर्णो धार किया जाए कॉल गढ़ी को फिर से सवरा जाए वो लिए फिर से जीर्णो धार करना चाहिए की नहीं जड़ा एक बार जोर से बताओ पीज़े तक करना चाहिए की नहीं तो आज मानी अमित जी के नित्रत्व में हम ये फैसला कर रहे हैं कि कॉल गड़ी का फिर से जीरनो दाद किया जाएगा आज भाकेवल अवसेस सेसे बैन वंसी राजाओं ने हमारे कॉल राजी वंसी राजाओं ने इसको बनाया था और इसको राजा नागल कॉल थे इसके अंतिम राजा अब वहां हम गड़ी की मरम्मत करेंगे बाउंडिवाल का निर्मान करेंगे उसके अंदर पार्क बनाएंगे और मास सवरी की पृतिमा इस्थाफित करेंगे उक्तिगड़ी में बिंद की गौरफ साली आदिवासी संस्कृति को दरसाने के लिए सिला लेक होगे हमारे रीती रिवाज हमारी बेजबूसा और हमारे इतिहास को दरसाने की व्यवस्था की जाएगी और उपलब्धता के आधार पर अंतिम कॉल राजा के तेल चित्र को भीवा लगाया जाएगा और मैंने पूरी तैयारी से आया हूँ इसका इस्टिमेट बनवाया है तो इन सारे कामों में लगबग साले तीन करोड रुप्या खर्चा होंगे साले तीन करोड रुप्या खर्च करके कॉल गड़ी का फिर से जीर्णो धार किया जाएगा एक संग्राला बनाए जाएगा या कॉल जाती की परंपराएं हमारे महापुरुस हमारे वेजबुसा हमारे इतिहास को दरसाने का काम किया जाएगा मेरे बहन और भाईयो कॉल गड़ी के संड़क्षन के साथ साथ मेरे पास कई भाई और बहन आए मैं जानता हूँ बड़े हिस्से में कॉल भाई और बहन भूबी ही इन है खेती की जमीन इनके पास नहीं है रोजगार के साथन स्वीमित है और इसलिए जो हमारे कॉल बेटे-बेटी व्यवसाय करना चाहेंगे उनको व्यवसाय के लिए लोन उपलब्ध कराये जाएगा जिसकी गारंटी भारती जनता पार्टी की सरकार लेगी गारंटी सरकार लेजी लोन की ब्याद की समसिडी भी देंगे हमारे पढ़े लेके बच्चे अलग-अलग काम धंदों में आए इसकी हम चिंता करेंगे अभी सास की नौक्रियों में भरती के लिए एक लाख 14,000 पदों पर भरती हो रही है हमारे बच्चे पीछे ना रह जाए और इसलिए हम ये प्रियास प्रारंब करेंगे के इनको ठीक से प्रिसिक्षन और कोचिंग की व्यवस्ता की जाए ताकि हमारे बच्चों का चेनी भी सरकारी नौक्रियों में हो सके इस काम को भी हम लोग करेंगे कॉल समाज के हमारे बेटा बेटी बड़ी संख्या में पढ़ने अब रीवा आते हैं सतना आते हैं अलग-अलग जिला मुख्यालों पे जाते हैं और इसलिए हम कॉल समधाय के छात्रों के लिए रीवा में पोस्ट ग्रेजुएट होस्टल का अन्रमान करेंगे और सतना में बेटियों के लिए होस्टल बनाई जाएगी ताकि हमारे बेटा बेटी पर सके बोलो हमारे बच्चों को पढ़ना चाहिए कि नहीं पढ़ना चाहिए जारा जोर से बता पढ़ना चाहिए कि नहीं ताकि हमारे बच्चे भी पढ़ें और आगे बढ़ने का काम करें और पढ़ाई में एक अद्भुत काम किया है प्रदान मंत्री जी ने मानी अमिस्साह जी ने कांग्रेस ने तो भीया ऐसी विवस्था बना दी थी कि मेडिकल की इंजिरिंग की जो उंची उंची पढ़ाई होती है वो अंग्रेजी में हो अब ये सरदंत्र था ताकि गरीबों के बेटा बेटी आगे नहीं बढ़ पाएं बताओ मेरे बेहनों और भाईयों हमारे बच्चे अंग्रेजी जानते हैं क्या जो और से बताओ जानते हैं क्या नहीं जानते तो हमारे बच्चे पीछे रह जाते थे मैं अमिज साहजी का भी नंदन करूँगा भोपाल आके उन्न ने तै किया कि मेडिकल और इंजिनिंग की पढ़ाई भी हिंदी में की जाएगी हिंदी में ताकि हमारे बच्चे भी पढ़े के डाक्टर बने इंजिनियर बने और आगे बढ़े और इसलिए वो रास्ता भी हमारा मानी प्रिधानमंदी के प्रत्म है मानी अमिज साहजी ने खोलने का काम किया है मेरे प्रिये बेहनों और भाईयों मैं जानता हूँ मैं हर मैं सबरी आस्रम बनाए लोकारपन होना ठीक है आपकी तरफ से मांगाई कि उसको और बढ़िया करके उसको लोकारपित किया जाए उसको लोकारपित भी करेंगे और हमारे कॉल समाज के देवी देवता, खैर माई जिनको हम पूजते हैं अलग अलग छोटे छोटे स्थान बने हैं उन स्थानों का भी ठीक से पुनर्दिर्मांड होना जरूरी है संदक्चन होना भी जरूरी है बोलो जरूरी है की नहीं जोर से बताओ है की नहीं तो जितने भी हमारे धार में कैसे छोटे छोटे स्थान हैं उनका भी विकास करने का काम किया जाएगा और एक बात आज और मेरे प्रीए बेहनों और भाईयों कई लोगों ने बताया कि वो जिस जगे पर रह रहें वो जगे रह तो रहें 40 साल से 50 साल से लेकिन वो जगे उनकी नहीं हैं वो जगे उनकी नहीं है कभी मज़ूरी करने आए थे भाँ बस गए अब कई बार भाँ को कठनायों का सामना करना पड़ता है हमने पट्टा देने का प्रयाज किया लेकिन पट्टा कई बार कोर्ट में इसलिए स्टे हो जाता है कि प्राइबेट मालिक कोई और है जमीन किसी और के नाम पर लिखी गई है आज कॉल समाज के बहन और भाईयो इस कॉल महाकुम्ब में हम ये संकल्प करते हैं कि कोई भी कॉल समाज का भाई बहन रहने की जमीन के तुकुडे के बिना नहीं रहेगा हर भूमी ही जमीन कॉल समाज के भाई बहन रहने का पिлаड उपलब्ध कराया जाएगा हई ब़ daí मेरी एक ही प्रास नहें कि जहां उपलब्ध होगा हमा कराएँगे जहां उपलब्ध होगा जहां आज रह रहे हैं भावह से दूर हो सकता है दूसरे गाम हो सकता है तो जमीने चिनवादी थी हमारी उनके समय में यह हुआ था खरीदी की बिक्री की छूट मिल गई थी और छोटे-छोटे तुकले हमारे पास थे वो भी तुकले हमारे पास नहीं रहें लेकिन अब यह काम भी बहनों और भाईयो करने का काम भारती-जंता पार्टी की सरकार कर मेरे प्री बहनों और भाईयो एक बात और पिछले सरकार में 2017 में हमने फैसला किया था बेगा भारिया सहरिया जो बिसेश पिछडी जन जातिया हैं उनकी बहनों को एक हजार रुपया आहार अनुदान दिया जाएगा कांग रेस और कमलनाथ ने वो गरीबों के एक हजार कई कौल समाज की बहनों को भी एक हजार रुपया आहार अनुदान देने का काम भारती जनता पार्ट की सरकार करेगी लाडली बहना अपने बच्चों के पॉसन के लिए दूद पिलाना है सब्जी खिलाना है दाल खरीदना है फल खरीदना है छोटी मोटी जड़वत पूर कारिटी की सरकार का यह एतिहासिक फैसला कि अपनी इन बहनों को भी एक हजार रुपया प्रतिमाह उपलब्द करवाया जाएगा ताकि इन बच्चों का भी भविस से बहतर बन सके और यह आगे बढ़ने का काम कर सके मेरे बहन और भाईयों इस कॉल महा कुम्भ मैं एक बा और बाद में पीके डोलते डालते निकलते थे कई बार कई बार ऐसी घटना होती थी आप राधिक जिससे माता और बहनों को तकलिफ होती थी अब मेरे बहनों सराप की दुकानों के साथ जितने अहाते थे सारे दारू के अहाते बंद कर दिये जाएंगे एक अप्रेल से कोई दारू का सरापका अहाता मदफदेश की धर्ती पर नहीं खुलेगा मेरे बेटा बेटियो मेहनस से पढ़ो धंक से पढ़ो इमांदारी से आगे बढ़ो कोई कमी नहीं है तुम में उतनी बुद्धी है जितनी बाकों में बाकी में होती है सरकार तुम्हारे साथ है दिली में प्रधान मंत्री स्रीमान नरेंदर मोदी जी आपके कल्यान की एक नी अन्य को योजनाय बना रहे हैं नरेंदर मोदी जी भारत को भगवान का बर्दान है उन्ही योजनाओं का लाव जमीन पर पहुँचाने के लिए हमने विकास यात्राएं निकाली पहले सियम जन से बाभियान चलाया गाओं गाओं में सिविर लगे और 83 लाख नए नाम हमने जोड़ दिये जिन में कई कॉल समाच के थे जिनको रासन नहीं मिलता था लेकिन गरीब थे उनके नाम भी रासन की सूची में जोड़े गए आइस्पान कार्ड बनाए गए अभी गाओं गाओं में विकास यात्राएं जा रही है और जो भी काम बचे हुए होते हैं वो गाओं में करते हैं भारती जनता पार्टी विकास यात्राएं निकाल रही है और कांग्रेस के बल गाली देने का काम कर रही है आपकी सुभधाएं छीनने वाले ये कांग्रेस के लोग किसमों से आपके पास आएंगे और तो मैं अन्त में यही निवेदन करना चाहता हूँ मेरी बहनों और भाईयों जो अपना साथ दे बताओ उनका साथ देना चाहिए कि नहीं एक स्वर्म बताना पीछे तक जो हमारा भला करे उनका साथ देना चाहिए कि नहीं और जो और से बताएं देना चाहिए कि नहीं तो मोदी जी के साथ आईए, भाजपा की सरकार के साथ आईए, हमारे साथ चलिए, ताकि मिलके हम कौल समाज के भविस्ट को भी और बहतर बना सकें, और अपने छेत की हालत भी बदल सकें, हमें आपका साथ चाहिए बेहनों और भाईयों, मिलके साथ चलेंगे, बोलो तयार ह सब तयार हो तो उठाइए मेरे साथ दोनों हाथ और दोनों मुठी बांधिये और संकल्ब कीजिए मोदी जी के साथ चलेंगे भाजपा की सरकार के साथ चलेंगे मामा के साथ चलेंगे तयार हो तो उठाओ दोनों हाथ बादो दोनो मुठी और मेरे साथ मोलो भारत माता की सबरी मया की कौल समाज की सियावराम चंद्र की हर हर नर्मदे बहुत धन्यवाद माननी मुठी मंतरी जी कारिकरम के बुक्यती थी माननी केंद्री ग्रहेवं सहकारिता मंतरी श्री अमिश्चा जी से अब हम विनमराग्रे कर रहे हैं कि आप आएं और हमारे सभी भाई बेनों के साथ आत्मिय वारत अलाब करें जोरदार स्वागत माननी अग्रे मंतरी जी का अमिश्चा जी जिन्दाबाट अमिश्चा जी जिन्दाबाट अमिश्चा जी जिन्दाबाट मेरे साथ बोलिये बारत मता की क्यों भई कॉल महाकुम में ऐसी आवाज होगी मोदी जी आज मेगाले में है वहां तक आवाज जानी चाहिए मेरे साथ सबी लोग हाथ उठाईए फीर से मध्यप्रदेश में भाजपा सरकार बनेने के संकल की मुठ़्ी भींचिये और प्रचंड वाद से बोलिए बारत मता की मंच पर उपस्तित मध्यप्रदेश के गरीबों के हितेशी और मध्यप्रदेश के लोग प्रिय मुख्यमंत्री श्रिमान सीवरा सिंग चौवान जी मोदी जी की मंत्री परिशत में मेरे साथी श्री फग्गन सिंग फुलस्ते जी भाजपा अध्यक्स मध्यप्रदेश के और सांचद श्री बीडी सर्मा जी सतना के लोग प्रिय सांचद और मेरे मित्र बाई गनेश सिंग जी हमारी जन जातिय मंत्री सुस्री मीना सिंग जी सी रामखिलावन पटेल जी विशाहू लाल सिंग जी सी सरत कॉल जी स्री रामलाल रोतेल जी हमारे प्रभारी मंत्री स्री विजय साज जी और आज नजर भी न पहुंच सके इतनी दूर तक इस सबरी कुम्ब में आए हुए कॉल महा कुम में आए हुए सभी मेरे प्यारे भाईयो बेनो आपको प्रणाम जोहार नमस्कार मित्रो सीवराज जीन ने बहुत लंबी बात करी है मुझे कोई लंबी बात नहीं करनी है आज एक बहुत बड़ा दिन है एक जन जाती मा अपनी भक्ती से युगो युगो तक राम भक्ती से युगो युगो तक लोगों के लिए प्रैना बन जाए ऐसा जीवन और ऐसी भक्ती सबरी मा की थी हम सभी उनको प्रणाम करकर आज जहनती पर उनको याद करते हैं मैं जब यहां आया हूँ तब मा सारदा की इस पवित्र भूमी को भी प्रणाम करना चाहता हूँ मा की इस भूमी पर मैं मेरे जीवन में तिसरी बार आया हूँ जब जब भी आया नई उर्जा और छेतना लेकर गया हूँ और यह मा समगर विश्व क्या कल्यान करने वाली मा है और आप सभी लोग स्वभाग्य साली है कि इनके सानिध्य में आपको रहने का मौका मिला है मित्रो आज करोडो रोप्य के सिलान्यास और लोकारपन सिवराज जी ने मेरे हाथों से कराए है सत्तर निर्मानकारिय, 507 करोड के सिलान्यास, 18-26 करोड के छोटे-छोटे कामों का लोकारपन और आज मैं मन से सिवराज जी को और भाजपा सरकार को बधाई देना चाहता हूँ कि आपकी सभी जरूरियातों को समझ कर धेर सारे भाजपा सरकार के संकल्प हमारे मुख्यमंत्री सिवराज सिंग ने कॉल जाती और आदिवासी भाईयों बेनों के लिए लिए मैं पहले जबलपूर आया तब उन्होंने 14 गोषणाई करी थी मुझे लगता था मेरी उपस्तिती में मुझ से सिवराज जी गोषणाई करा रहे हैं पूरी नहीं होगी तो मध्यपदेश के ट्राइबल भाई बेन मुझे पकड़ेंगे मगर आज उन्होंने हिसाब दे दिया 14 की 14 गटन गोषणाई समाप्त हो चुकी और मित्रो यही भारतिय जन्ता पाटी की पहचान है अंत्योदाई समाज के गरीब से गरीब व्यक्ति को समाज में सन्मान के साथ जीने का रास्ता लेकर जाना यह हमारी सरकारों का संकल्प होता है जब आपने मोदी जी की पहली बार सरकार बनाई 2014 के अंदर तब मोदी जी ने पहले बासन में कहा था कि मेरी सरकार आदिवास्यों की सरकार है दलीतों की सरकार है पीछडों की सरकार है और गरीबों की सरकार है दुनिया भर में एक संदेश सरकार की प्राथमिकताओं के लिए मोदी जी ने भेज दिया था और आज नौ साल बाद पीछे मूड कर देखते हैं तो मोदी जी ने अपने बोली हुई एक-एक बात को नकेवल सत साबित किया इसको जमीन पर उतारने का काम किया है एक जमाना था कॉंग्रेस की सरकार थी गरीबों के घर में सोचाले नहीं था मोदी जी की सरकार ने दस करोड गरीबों के घर में सोचाले बनाए इसमें सबसे ज्यादा सोचाले मेरे आदिवासी भाईयों बैनों के घर में हुए अनुसुचित जाती के घर में हुए तीन करोड लोगों को गर दिया, गर में बिजली पहुचाई, गर में गैस का सिलिंडर पहुचाया, पांच लाग तक का पूरा स्वास्त का खर्चा प्रियोप कॉस्ट कर दिया और अब मुझे बताओ भाई सभी लोग कॉरोन का दोनों टिका लग चुका है या नहीं लोग चुका है, जिनको लगाए हाथ उपर करो दो चरह, दोनों टिका लगाए ना, एक पैसा देना पड़ा है, मोधी जी ने कौफी भी पिलाई, कॉरोना का टिका भी दिया, और पूरे भारत को कॉरोना से सुरक्षित करने का काम, नरेंद्र मोधी जी ने किया है, इसके साथ साथ, हर घरीब के घर में, प्रती व्यक्ति प्रती मा, पांच किलो अनाज, मुप्त में भेजने का भैसला, नरेंद्र मोधी जी ने किया, और देश के असी करोड गरीबों को, ढाई साल हो गया, ढाई साल से मुप्त में पांच किलो अनाज बेजा जा रहा है, मित्रो, ये भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार है, कॉल समाज के सभी भाईयो वेनों को, मैं आज यहां आया हूँ तब, 1831 का कॉल फिद्रो भी याद कराना चाहता हूँ, भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ही है, जिनोंने जन्त जातियोंने किये हुए स्वातत्र संग्राम के समारक बनाने का काम किया, मोदी जिनने 200 करोड के खर्चे से देश बर में 10 समारक बनाने का नीने किया, इसमें हमारा कॉल विद्रो का भी छिक्र सभी समारकों में समाहीत किया गया है, यहाँ पर गौंड महरानी दुर्गावती की बहदूरी हो रानी कमलापती का बलिदान हो अमर सैनानी बुद्धु भगत जोवा भगत मादारा महतो इनकी बात हो यह सभी को हमारी मध्यपदेश सरकार ने सीवराज जी ने कहीं न कहीं जोड़कर याद रखने का काम हमने किया हैं मुझे बताओ जन जाती समाज के भाईयोवे नो सतर साल तक कॉंग्रेस ने एक भी जन जाती समाज के बेटे या बेटी को राष्ट्रपती नहीं बनाया था नरेंद्र भाई ने एक गरीब आदिवासी की बेटी स्रीमती द्रवपती मुर्मु को राष्ट्रपती बनाकर समग्रजन जाती समाज का सनमान करने का काम किया है और लगबग लगबग पांच करोड के खर्चे से लगुनाजसा और संकरसा का समारक भी हमारे सिवराजी ने बनाया और धेर सारी योजनाए लाएं मित्रो नरेंद्र मोधी सरकार आदिवास्यों के लिए अनुसुची जन जाती के लिए बजेट का परिव्य कॉंग्रेस की सरकार में 24,000 करोड था मेरी बात ध्यान से सुनना कॉंग्रेस की सरकार पूरे देश में 24,000 करोड रुप्या खर्च करती थी आदिवासी भाईयों बैनों के लिए स्कूलों का बच्चों का पहले सिर्फ 166 कुल स्विक्रित किये गए एकलव्य मॉडेल स्कूल अब 690 किये गए हैं और इसके साथ साथ सिर्फ 1000 करोड रुप्या कॉंग्रेस चात्र वृत्ती देती थी मोदी जी ने इसको 2833 करोड रुप्या तक पहुँचा कर कई गुना बढ़ाया है मित्रो मैं ज्यादा बात नहीं करना चाता यहां बीच में थोड़ा समय पंजे की सरकाराई कॉंग्रेस की सरकाराई सिवराज जी ने बात पा सरकार ने जितने भी गरीबों के जन जाती के काम सुरू किये थे कॉंग्रेस सरकार ने सारे रुप्या तो भगवान भला करे उनकी कुबती सुजी सरकार गिर गई शीवराजी की बाद़पा सरकार फीर से बनी और सीवराजी ने वो सारी योदनाओं को फीर से चालू करने का काम किया है उपर मोदी जी नीचे सीवराजी एक डबल एंजिन की सरकार मध्या प्रदेश के हर गरीब के जीवन में सुख पहुंचाने के लिए संकलपीत मैं आज यहां आया हूँ एक medical college के उद्गाटन के लिए और आपके दर्सन करने के लिए परंतु साथ में मैं कहना जरूर चाहूंगा इसी वर्स में चुनाव आने वाला है चुनाव में भारतिय जंता पार्टी की सरकार को फिर से बनाना है मुझे बताईए सभी लोग भाजपा सरकार चुनेंगे क्या अरे जोर से बोलिये चुनेंगे क्या कमल के निसान पर बटन दबाएंगे मोदी जी के हाथ मद्बूत करेंगे मध्यप्रदेश में फिर से बाजपा सरकार लाएंगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाईए उठाईए दोनों हाथ और आज सिवराज जी ने बहुत सारी गोसनाएं किये उनका धन्यवाद करके जोर से भारत मता का जयकारा लगाए बोलिये भारत मता की बारत मता की वन दे वन दे वन दे वन दे रहे कि आप अपने करकमनों से हित्गराईयों के हितलाबों का वित्रण करें सबसे पहले हम आमंत्रित कर रहे हैं ललिता रावज जी को आप मद्रप्रदेश आजीवी कमिशन के सहायता प्राप्त कर रही हैं एक दश्मलव आठ चाल लाख रुपे की इसके प्रतिकात्मक चेक माननीय मुक्यति थी माननीय किंद्रिय गेमंत्री जी तेथा मुक्यमंत्री जी अपने करकमनों से प्रदान कर रहे हैं सुष्ट्री ललिता रावज जी मिर्गौती ललिता रावज जी के बाद राजकुमारी कोल हिनोती बंदना डेगरहट इनको साट लाख रुपे का इनकी समू के लिए मद्रप्रदेश राज ग्रामी नाजीवी का मिशन की ग्रुप समू के लिए साट लाख रुपे का चेक पहले 184 लाग याने एक करोड़ 84 लाग का चेक उसके बाद 60 लाग रुपे का चेक कृशी अभी आंतरिकी विभाग सत्ता की ओर से श्री प्रवीन कुमार कोल तथा श्री प्रवीन कुमार कोल को 9,44,400 रुपे का चेक कस्टम हाइरिंग सेट के लिए कृशी अभी आंतरिकी विभाग सत्ता की ओर से महिला एवं बालविकास के लाडली लक्ष्मी योजना के प्रामान पत्र तीन लाडली लक्ष्मियों को परदान करेंगे मुक्यतिती महोदै एवं मान्य मुक्वंतर जी एक लाग तेतालिस हजार रुपे के प्रमान पत्र स्वरागिनी कोल पिता अनिल कोल शायरा कोल पिता परदीब कोल तधा महक कोल पिता शेलेंद्र आदिवासी तीन हमारी लाडली लक्ष्मिया, स्वरागिनी, शायरा और महक इसके बाद जनजाती कारे विभाग सत्ता की ओर से खुश्बू कोल को किरना को दुकान के लिए पचास हजार रुपे आकाश कोल को आटो मुबाइल उपकरन के लिए पचास हजार रुपे सुदनलाल कोल को किरना दुकान के लिए पचास हजार रुपे तंट्यमामा आर्थे की उजना के तहर जन जाती कारे विभाग में बोधन कोल को पचास हजार रुपे किरना दुकान के लिए और राजबहिया कोल को भी किरना दुकान के लिए ही 50,000 रुपे की सहायता के चेक मुक्यतिती महोदे प्रदान कर रहे हैं नगरपालिक निगम सतना की ओर से सुशीला कौल जी, अभिलाशा कौल जी, कपिल कौल जी, अनिता कौल जी को पी-एम सुनिधी योजना में 10,000, 10,000, 10,000 और 20,000 रुपे के डेमो चेक प्रदान किये जा रहे हैं नगरपालिक निगम सतना की ओर से सुशीला कौल जी, अभिलाशा कौल जी, कपिल कौल जी और अनिता कौल जी को नगरपालिक निगम सतना की ओर से पी-एम आवास योजना की चाबी शकुंतरा द्रेवी कोल वार्ड नौ 17 के लिए पीम आवास की चावी साहिबा कोल वार्ड नमबर 9 के लिए जिला व्यापार एवा मुद्योग केंदर सत्ता की और से प्रधान मंतरी रोजगार सुजन कारिकरम में श्री कैलाश सिंग जी को आनलाइन कैफे जोडने के लिए चालू करने के लिए पांच लाख रुपे की साहिता और जिला व्यापार एवा मुद्योग केंदर सत्ता की ही और से विमला कोल जी को किराना दुकान के लिए एक लाख रुपे की साहिता के चेक माननी मुख्यaquतिति महोदे, प्रदान करेंगे. केलाश सिंग जी, और विमला कौल जी. पी-ैम आवासि उज्जक शहरी में परतीगातमक चाबी प्रतान कर रहे हैं, माननी मुख्यमतरी जी ते था माननी मुख्यतिति जी. बहुत बहुत धन्यवाद मानिय मुक्यतिति केंदर ग्रेमंतरी जी माननी मुक्यमंतरी जी तथा सम्मानी मंच और ऑपचारिक रूप से आभार के दो शब्द कहने के लिए आधर के साथ आमन्तर थैं जिला पंचायत अध्यक्षत्ना आधरनेश्री राम खिलावन कोल जी झाल झाल